हेलो एवरीवन, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। UPPSC UP RO ARO Re-Exam को ध्यान में रखते हुए यह डेली प्रैक्टिस क्वेश्चन की सीरीज चलाई जा रही है, जिसमें अभी आज जो हमारा है डे थर्ड है। डे थर्ड के अंतर्गत आपको जिस तरीके से आपके डे फर्स्ट और डे सेकंड के क्वेश्चन प्रोवाइड किए गए हैं, उसी तरीके से आपके डे थर्ड के भी क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें ये जीएस के क्वेश्चन है, जिसके अंतर्गत आज की क्लास के अंतर्गत हमारा पहला क्वेश्चन आता है कि महायान संप्रदाय के साहित्य की भाषा क्या थी। तो इसके अंतर्गत आपको सही उत्तर की पहचान करनी है। तो इसमें ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन पहला आता है ऑप्शन ए, ऑप्शन ए आएगा पाली, ऑप्शन बी आता है संस्कृत, ऑप्शन सी आता है प्राकृत और ऑप्शन डी आता है अर्धमागधी। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है कि इनमें से कौन सा आपका ऑप्शन सही होगा। तो इसके अंतर्गत बात की जाए तो आपका जो उत्तर होगा ऑप्शन बी होगा, क्योंकि इसके जो महायान संप्रदाय के साहित्य की जो भाषा थी वह संस्कृत भाषा थी, तो ऑप्शन बी होगा। तो इसके अंतर्गत जो महायान संप्रदाय के साहित्य की भाषा समानता की ये आपकी संस्कृत रही है, तो ऑप्शन बी इसका उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि निम्नलिखित शहरों में से कौन सा शहर दामोदर नदी से निकला है? दामोदर नदी कौन से शहर से निकली हुई है, नहर निकली हुई है? तो ऑप्शन ए आता है शारदा नहर, ऑप्शन बी आता है त्रिवेणी नहर, ऑप्शन सी आता है एडन नहर और ऑप्शन डी आता है इंदिरा नहर। तो इसके अंतर्गत आपको सोच के बताना है कि कौन सी नहर दामोदर नदी से निकली हुई है। तो इसके अंतर्गत अगर बात की जाए तो आपका ऑप्शन सी है कि यहाँ से जो दामोदर नदी से निकली नहर में आती है आपकी एडन नहर। एडन नहर इसके अंतर्गत आपकी निकली हुई है, जो कि दामोदर नदी आपके छोटा नागपुर के पूर्वी किनारे से निकलती है और भारत की सबसे प्रदूषित नदी भी है। तो ये दामोदर नदी के संदर्भ में और यहाँ से आपकी एडन नगर नगर नहर को निकाला गया है, तो ऑप्शन सी होगा। अब इसके अंतर्गत आपका नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? तो ऑप्शन ए दिया गया है उन्नीस सौ चौरासी में, ऑप्शन बी आता है उन्नीस सौ इक्यासी में, ऑप्शन सी आता है उन्नीस सौ तिरासी में, ऑप्शन डी आता है उन्नीस सौ चौरानवे में। तो इसके अंतर्गत आपका जो उत्तर होगा ऑप्शन ए होगा कि इसकी राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी। इसकी व्याख्या को देख लेते हैं कि राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में एक स्वायत्त समिति के रूप में की गई थी, जिसका मुख्यालय गुरुग्राम हरियाणा में स्थित है। इसकी पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे Telegram channel UPSC PSC with Deeksha को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर इसकी आपकी पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगी। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि काफ़ी सारे अभ्यर्थी को ये टेस्ट सीरीज की श्रृंखला प्रोवाइड हो सके, क्योंकि ये आपकी दस से पंद्रह से बीस मिनट में ही आपका एक टेन्योर है।
ताकि आप कम समय में डेली बेसिस पे प्रैक्टिस सेट लगाते रहेंगे तो आपकी तैयारी और बेहतर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, जिसके अंतर्गत पूछा गया है कि जैव विविधता के संरक्षण के लिए स्वस्थानीय संरक्षण विधि के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा केंद्र आता है। ऑप्शन ए आता है चिड़ियाघर, ऑप्शन बी आता है जंतु विज्ञान, ऑप्शन सी आता है वनस्पति उद्यान और ऑप्शन डी आता है राष्ट्रीय उद्यान। तो इसके अंतर्गत आपको सही उत्तर की पहचान करनी है, क्योंकि इनमें से कौन सा होगा। तो आपके जो जैव विविधता संरक्षण के अंतर्गत दो स्थान आते हैं, एक सौ स्थान आता है, एक बाह्य स्थान आता है। तो ये सौ स्थानों के बारे में पूछ रहा है, तो सौ स्थानों के अंतर्गत आपका राष्ट्रीय उद्यान आएगा, तो ये आपका ऑप्शन डी होगा। तो ऑप्शन डी होगा। तो इसकी व्याख्या को जान लेते हैं कि इसके अंतर्गत देखा जाए कि राष्ट्रीय उद्यान जो है वह स्वस्थानीय संरक्षण विधि के अंतर्गत आता है। और राष्ट्रीय उद्यान के अलावा कौन कौन आता है, जैसे कि वन्यजीव अभ्यारण्य हुआ, जैव मंडल आगार हुआ, उपवन हुए, झीलें हुए, ये सभी आपके स्वस्थानीय संरक्षण के अंतर्गत आते हैं। और बाह्य स्थानीय संरक्षण के अंतर्गत क्या क्या आता है, जैसे कि आपके बीज बैंक आता है, जीन बैंक आता है, निम्न तापीय संरक्षण आता है, वनस्पति उद्यान आते हैं, वृक्ष उद्यान आते हैं, जंतु उद्यान आते हैं और चिड़ियाघर आते हैं। तो ये सब जो आते हैं बाह्य स्थान के अंतर्गत आते हैं। तो आपको इसमें स्वस्थान भी पूरे दे दिए गए हैं और बाह्य स्थान भी दे दिए गए हैं। तो इससे भी आपका एक हंड्रेड परसेंट होता है कि एक क्वेश्चन आपका आता है। तो आपको इस व्याख्या को अच्छे से याद कर लेना है और इनको समझ लेना है कि स्वस्थानों के अंतर्गत कौन कौन आता है और बाह्य स्थानों के अंतर्गत कौन कौन आता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, जिसमें आपको ये कथन दिए गए हैं, कथन के अंतर्गत आपको सही उत्तर की पहचान करनी है। और इसमें निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कूट की सहायता से सही विकल्प कीजिए। ऑप्शन ए मतलब पहला इसमें दिया गया है कि यापनीय बौद्ध धर्म से संबंधित संप्रदाय है। दूसरा दिया गया है कि प्रथम जैन सभा जो कि पाटलिपुत्र की अध्यक्षता स्थूलभद्र द्वारा और द्वितीय जैन सभा वल्लभी की अध्यक्षता देवर्धि क्षमा श्रवण द्वारा की गई थी। और ऑप्शन सी आता है कि कल्पसूत्र द्रव्य संग्रह स्यादवाद मंजरी जैन ग्रंथ है। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है कि इनमें से कौन सा उत्तर आपका सही सुमेलित होगा। कूट दिए गए हैं कि केवल एक होगा, दूसरा दिया गया है केवल दो होगा, तीसरा दिया गया है केवल दो तथा तीन होगा और चौथा दिया गया है कि उपरोक्त सभी होगा। तो इसके अंतर्गत बात की जाए तो ये जो पूरी प्रक्रिया दी गई है ये आपकी जैन धर्म से संबंधित है। तो आपका ये जैन धर्म से संबंधित है, तो आपका जो दूसरा और तीसरा ऑप्शन है तो इसमें तो स्पष्टता दिया गया है कि ये जैन धर्म है कि प्रथम जैन सभा पाटलिपुत्र की अध्यक्षता में स्थूलभद्र द्वारा और द्वितीय जैन सभा वल्लभी की अध्यक्षता में देवर्धि क्षमाश्रमण द्वारा की गई थी। और ऑप्शन सी में के अंतर्गत भी आता है कि कल्पसूत्र दिव्य संग्रह और स्यादवाद मंजरी जैन धर्म के ग्रंथ है। तो दूसरा और तीसरा ऑप्शन आपका सही है। अब आते हैं पहले ऑप्शन की बात, तो पहले ऑप्शन के अंतर्गत देखा जाए तो ये बौद्ध धर्म दिया गया है, तो बौद्ध धर्म की जगह यहाँ पर जैन धर्म होगा। तो यहाँ आप देख लेंगे कि किसमें ऑप्शन एक नहीं है, तो ऑप्शन एक देखा जाए तो आपका जो तीसरा ऑप्शन है उसके अंतर्गत नहीं दिया गया।
क्योंकि पहला वाला इसमें भी दिया गया है, इसमें सिर्फ दो का दिया गया है, इसमें उपरोक्त सभी दिया गया है। तो इसके अंतर्गत जो आपका उत्तर दिया जाएगा वह ऑप्शन सी होगा, मतलब कि तीसरा होगा, जिसमें दूसरा और तीसरा कथन सत्य है, पहला सत्य नहीं है क्योंकि ये जैन धर्म से नहीं, बौद्ध धर्म से नहीं बल्कि जैन धर्म से संबंधित है, तो इसके अंतर्गत ऑप्शन सी होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है इसके अंतर्गत कि पर्यावरण की संरक्षण, शोध तथा पुनर्स्थापना जैसे मुद्दे पर कार्य करने वाली वैश्विक गैर सरकारी संस्था World Wide Fund for Nature या डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसके अंतर्गत बताना है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का मुख्यालय कहाँ है। ऑप्शन ए दिया गया है ग्लैंड स्विट्जरलैंड में, ऑप्शन बी दिया गया है रियो डी जेनेरियो ब्राजील में, ऑप्शन सी दिया गया है कोलकाता ब्राजील में, भारत में, और ऑप्शन डी आता है न्यूयॉर्क यूएसए में। तो इसके अंतर्गत ये चार विकल्प हैं, तो इसके अंतर्गत आपको बताना है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का मुख्यालय कहाँ है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के मुख्यालय के बारे में बात की जाए तो ये आपका ग्लैंड स्विट्जरलैंड में स्थित है, तो ऑप्शन ए होगा। इसकी व्याख्या को जान लेते हैं कि यह पर्यावरण के संरक्षण के शोध तथा पुनर्स्थापना जैसे मुद्दे पर कार्य करने वाली गैर सरकारी संस्था World Wide Fund for Nature का मुख्यालय ग्लैंड स्विट्जरलैंड में स्थित है। यह संस्था का लक्ष्य प्राकृतिक पर्यावरण को और अधिक क्षति से बचाना तथा ऐसे भविष्य का निर्माण करना जिनमें मानव प्रकृति के साथ सौहार्दपूर्ण ढंग से रह सके। तो इसके अंतर्गत ये आपका ऑप्शन ए होगा। तो ये कहाँ पर है? ग्लैंड स्विट्जरलैंड में। और इसका लक्ष्य क्या है? प्राकृतिक पर्यावरण को और अधिक क्षति से बचाना, भविष्य का निर्माण करना, मानव प्रकृति के साथ सौहार्दपूर्ण ढंग से रह सके, इसके संदर्भ में बनाना है, जो कि एक गैर सरकारी संस्था, संस्था के तौर पर कार्य करता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है कि निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी कृष्णा नदी की सहायक नदी? ऑप्शन ए आता है काबिनी नदी, ऑप्शन बी आता है भवानी नदी, ऑप्शन सी आता है मूसी नदी और ऑप्शन डी आता है अमरावती नदी। तो इसके अंतर्गत आपकी कौन सी नदी कृष्णा नदी की सहायक है? तो इसके अंतर्गत ऑप्शन सी होगा कि मूसी नदी जो है इनमें से कृष्णा की नदी की सहायक है। अन्य नदियों के संदर्भ में देखा जाए तो एक कावेरी की सहायक है। तो इसके संदर्भ में एक व्याख्या देख लेते हैं कि मूसी नदी जो है कृष्णा की सहायक है, जबकि अन्य नदियाँ काबिनी नदी, भवानी नदी, अमरावती नदी कावेरी नदी की सहायक नदी है। कृष्णा नदी की अन्य सहायक नदियों में आती है कोयना, तुंगभद्रा, भीमा, डिंडी, घाट प्रभा, मालप्रभा, पंचगंगा और दूधगंगा आती हैं। तो मूसी के साथ साथ कौन कौन सी कृष्णा नदी की सहायक नदियां हैं? आपकी कोयना नदी आती है, तुंगभद्रा आती है, भीमा आती है, डिंडी आती है, घाट प्रभा आती है, माल प्रभा आती है, पंचगंगा और दूधगंगा, ये सभी आपकी कृष्णा नदी की सहायक हैं। और कावेरी की सहायक आती हैं आपकी काबिनी, भवानी और अमरावती इसकी कावेरी की सहायक नदी आती हैं। तो इसमें ऑप्शन सी होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि तारकिशोर आंदोलन जो कि वर्ष 1924 में हुआ था, इसका संबंध कहाँ से है? तो ऑप्शन ए दिया गया है आपका बिहार से, ऑप्शन बी दिया गया है बंगाल से, ऑप्शन सी दिया गया है तमिलनाडु से और ऑप्शन डी दिया गया है गुजरात से। तो इसके अंतर्गत बताना है, तो इसके अंतर्गत देखा जाए तो आपका ऑप्शन बी होगा, क्योंकि तारकेश्वर आंदोलन जो है वर्ष 1924 में बिहार राज्य में शुरू किया गया था, कि इसकी शुरुआत वहीं हुई थी, मतलब कि वहीं ये तारकेश्वर आंदोलन को चलाया गया था, तो ऑप्शन बी होगा।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका कि निम्नलिखित में से सुमेलित कीजिए। आपको इस प्रश्न के अंतर्गत सुमेलित करके बताना है कि इनमें से कौन सा सुमेलित है। ऑप्शन ए दिया गया है, इसमें सूची एक और दो दिए गए हैं, जिसमें ऑप्शन ए दिया गया है Genghis Khan, Devaraya first, Niccolo Conti, Muhammad bin Tughlaq, Ibn Battuta, Sultan Iltutmish और अब्दुल रज्जाक, देवराय द्वितीय। तो इसके अंतर्गत आपको सही कथन मतलब एक दूसरे से सूची सुमेलित करना है। तो इसमें ऑप्शन ए दिया गया है जैसे कि एक दो तीन चार, ऑप्शन बी के अंतर्गत चार तीन दो एक दिया गया है, ऑप्शन सी में तीन एक दो चार और ऑप्शन डी में दो तीन चार एक दिया गया है। तो इसके अंतर्गत आपको सुमेलित करना है, तो आपका सुमेलित करके देख लेते हैं। तो इसमें जो आपका चंगेज़ खां जो है वह सुल्तान इल्तुतमिश से संबंधित है, निकोलो कॉन्टी जो है वह देवराय फर्स्ट से संबंधित है, फिर आपके इब्न बतूता जो आते हैं वो आपके मोहम्मद बिन तुगलक से संबंधित हैं और अब्दुल रज्जाक जो है वह देवराय द्वितीय से संबंधित है। तो इस तरीके से देखा जाए तो आपका ऑप्शन सी होगा, तो ऑप्शन सी इसके अंतर्गत आता है। व्याख्या के अंतर्गत देखा जाए तो इसी तरीके से व्याख्या में है कि चंगेज खां आपके सुल्तान इल्तुतमिश से संबंधित है, निकोलो कॉन्टी देवराय प्रथम से, इब्न बतूता मोहम्मद बिन तुगलक से, अब्दुल रज्जाक देवराय द्वितीय से संबंधित है, तो इसके अंतर्गत आता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका कि निम्नलिखित में से असत्य विकल्प की पहचान कीजिए। और सूची एक और दो को सुमेलित करने के लिए दिया गया है, जिसमें ए ऑप्शन आता है गोलकुंडा कुतुब शाही वंश, ऑप्शन बी के अंतर्गत बीजापुर निजाम शाही वंश, ऑप्शन सी आता है बरार इमाद शाही वंश, ऑप्शन डी आता है बीदर वरीद शाही वंश। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है कि इनमें से कौन सा विकल्प आपका सही होगा। तो इसमें आपका पहला विकल्प भी सुमेलित है कि गोलकुंडा कुतुब शाही वंश से संबंधित है, बरार इमाद शाही वंश से संबंधित है, ये भी सुमेलित है, बीदर बरीद शाही वंश से संबंधित है, ये भी सुमेलित है। लेकिन ये आपका ऑप्शन जो बी है वह बीजापुर जो है वह निजाम शाही वंश से सुमेलित नहीं है, बल्कि यह आदिल शाही वंश से संबंधित है। तो बीजापुर किससे संबंधित है? आपका आदिल शाही से, तो आपका ऑप्शन बी ही गलत होगा और ये जो आपका ए बी सी डी है जो वो एक दूसरे से सुमेलित है। तो इस तरीके से इसकी ये व्याख्या दी गई है कि इसके अंतर्गत ये सभी एक दूसरे से सुमेलित होते हैं। अब आता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कि मुकासा का संबंध निम्नलिखित में से किस वंश से था। ऑप्शन ए आता है आपका दिल्ली सल्तनत, ऑप्शन बी आता है मराठा, ऑप्शन सी आता है मुगल साम्राज्य, ऑप्शन डी आता है विजयनगर। तो इसके अंतर्गत बताना है कि आपका मोकासा किस वंश से संबंधित था। तो इसके अंतर्गत आपका उत्तर देखा जाए तो ऑप्शन बी है कि यह मराठा वंश से संबंधित है। तो इसकी व्याख्या को देख लेते हैं कि मोकासा का जो संबंध है मराठा प्रशासन से था। यह जो था ये एक चौथ का हिस्सा होता था जो कि छियासठ परसेंट हिस्सा होता था। लेकिन जब कोई प्रदेश सीधा मराठा साम्राज्य से विलय कर लिया जाता था तो मोकासा जो कि छियासठ परसेंट जो जागीर के रूप में इसे बांट दिया जाता था और प्रारंभ में वंशानुगत ये नहीं होता था, किंतु सत्रहवीं शताब्दी के बाद जागीर तथा मोकासा दोनों ही अनुदान वंशानुगत हो गए। तो इसके अंतर्गत ये आपका ऑप्शन बी होगा। तो एक इस तरीके का कहाँ का था मोकासा? मराठा प्रशासन था, जो कि चौथ का छियासठ परसेंट हिस्सा होता था, लेकिन जब कोई प्रदेश सीधा मराठा साम्राज्य में विलय हो जाता था तो मोकासा को जागीर के रूप में बांट दिया जाता था, जो कि एक वंशानुगत नहीं था। लेकिन सत्रहवीं शताब्दी में जागीर और मोकासा दोनों को अनुदान को ही वंशानुगत बना दिया गया। तो इसके संदर्भ में ये उपरोक्त व्याख्या रही है। यहाँ पर ये आज की जो कुछ प्रश्नों की श्रृंखला है वो फिनिश होती है। डेली आपको टेन क्वेश्चन होते हैं, लेकिन आज आपके इलेवन क्वेश्चन रहे हैं। तो इस तरीके के क्वेश्चन की श्रृंखला आपको डेली लेके आएंगे ताकि आपकी तैयारी डेली के बेसिस से बेहतर हो, आपकी प्रैक्टिस भी होती रही जिस तरीके से आप पढ़ते हैं। तो इसमें सभी तरीके के क्वेश्चन होंगे। कुछ कुछ बीच में आपको हिंदी के भी क्वेश्चन लाए जाएंगे ताकि आप जीएस के प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने के साथ साथ आप जीएस के हिंदी के भी प्रश्नों को भी सॉल्व करें। इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे Telegram channel UPSC PSC with Deeksha को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको इसकी पीडीएफ अवेलेबल होगी। धन्यवाद।